पुष्कर भाई, आपने वो गाना सुना है, बहती हवा सा था वो, कहाँ गया उसे ढूंढो।
हाँ, सुना है।
ये गाना फिल्म थ्री इडियट्स में जो sonam wangchuk के करेक्टर, जो उनका फिक्शनल नेम दिया गया फुनसुक वांगडू पे दिया गया है, तो उस पे बना था।
फुंगसुक वांगडू, हाँ। बिल्कुल।
तो आज ये गाना मुझे याद आ रहा है और मैं ये कहना चाहूँगा कि आज उस समय शायद उनको ढूंढना मुश्किल था, लेकिन आज sonam wangchuk सभी के सामने लद्दाख की कैपिटल Leh में प्रोटेस्ट कर रहे हैं।
और आज उस प्रोटेस्ट को 20 दिन हो चुके हैं, जो कि उन्होंने 21 दिन का प्रोटेस्ट अनाउंस किया था और जिसमें से 20 दिन बीत चुके हैं बिना खाए बिना पिए।
बिल्कुल
और ऐसा कहा जाता है कि एक ह्यूमन बॉडी जो है बिना खाए केवल 21 दिन ही सर्वाइव कर सकती है। तो उन्होंने 21 दिन का जो टारगेट रखा था उसमें केवल एक दिन बाकी है।
जी,
और ये प्रोटेस्ट शुरू तो केवल sonam wangchuk और उनके 10-12 साथियों के साथ हुआ था, लेकिन अब ये एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट बन चुका है, मास मूवमेंट का रूप लेता जा रहा है, लेकिन अभी भी इसको लाइमलाइट उतनी नहीं मिल रही है।
एक मास मूवमेंट का रूप लेता जा रहा है। बिल्कुल ठीक कहा आपने भाई।
तो आज हम लोग इसी मुद्दे पर चर्चा करेंगे कि sonam wangchuk किन मुद्दों को लेकर Leh में प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जो climate protest उन्होंने दिया है, क्लाइमेट को बचाने के लिए जो प्रोटेस्ट शुरू किया है।
क्या उनके कंसर्न्स हैं, Demands हैं और क्या उसमें पे चढ़े हुए हैं।
हाँ, और सबसे बड़ी बात जिस जिसको हम लोग को जानना चाहिए कि उनकी एक मांग है कि शेड्यूल सिक्स में लद्दाख को शामिल किया जाए, तो वो शेड्यूल सिक्स है क्या, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे।
बिल्कुल।
तो नमस्कार, मैं हूं पुष्कर द्विवेदी और ये हैं विकास मावी जी। तो विकास जी, पहले थोड़ा सा प्रोटेस्ट के बारे में बताइए कि क्या चल रहा है।
देखिए, करंटली sonam wangchuk protest कर रहे हैं। वो अकेले ही शुरू में अपनी एक छोटी सी टीम के साथ चले थे, बट हम देख रहे हैं कि ऑन ग्राउंड लद्दाख में ये बहुत बड़ा मूवमेंट बन गया है।
जी। जी।
लेकिन जैसा आपने बताया कि प्रॉब्लम ये है कि इस मुद्दे को उतना कवरेज फिलहाल नहीं मिल पा रहा है और यही कारण है कि आज हमने फैसला किया कि इस पे एक डिटेल analysis ज़रूर करेंगे।
बिल्कुल।
तो sonam wangchuk अभी चार मेन Demands को लेकर सड़कों पर है, जिसमें सबसे पहला है कि लद्दाख को फुल स्टेटहुड मिलना चाहिए।
बिल्कुल।
दूसरा, इंडस्ट्रियल जो एक्सप्लॉयटेशन है, क्योंकि लद्दाख एक मिनरल रिच स्टेट है, तो उससे बचाने के लिए।
जी।
तीसरा, जैसा आपने बताया कि एक Sixth Schedule होता है, आर्टिकल 244 कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन्ड है, तो उसमें लद्दाख को इंक्लूड कराने के लिए। और चौथा और आखिरी वो जी
हम्म। दो पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसीज को बनवाने के लिए कि Leh में दो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हों जिन पर चुनाव हो और अच्छे से वहां का मैनेजमेंट किया जा सके।
बिल्कुल जी बिल्कुल।
तो जो ये स्टेटहुड का जो पूरा मुद्दा चल रहा है ये फुंगसुंग वांगडू जिनका करेक्टर था थ्री इडियट में, जिन्हें फुंगसुंग वांगडू के नाम से ज़्यादा लोग पहचान जाते हैं, sonam wangchuk जी, उन्होंने इस मुद्दे को अभी नहीं उठाया है। ये मुद्दा जो है 1949 से उठा हुआ है। 1949 से लद्दाख के लोग एक केंद्र शासित प्रदेश यानी और फुल स्टेटहुड की मांग कर रहे थे।
जी।
तो उन्नीस सौ उनचास से ये मांग चली आ रही है और इसके लिए प्रोटेस्ट शुरू होना शुरू हुए थे उन्नीस सौ नवासी में, 33 साल पहले। और इसमें अलग राज्य की मांग की गई थी और इसके लिए आंदोलन हुआ था। अलग राज्य की मांग का मतलब था ऑटोनॉमस हिल डेवलपमेंट कॉन्स्टिट्यूएंसी जो काउंसिल थी वो उस पूरे के पूरे आंदोलन के बाद क्रिएट की गई थी कि आपको एक काउंसिल दी जा रही है जो यहाँ का सारा रखरखाव देख देखभाल वगैरह करेगी।
जिसमें लोकल मेंबर्स ही उसमें काउंसिल के मेंबर्स होते हैं, तो ऑब्वियसली एक डिसीजन मेकिंग में स्टेक होल्डर्स को जो लोकल रेजिडेंट्स होते हैं एक ज़्यादा से मिलता है।
हाँ बिल्कुल। तो उसके बाद 70 साल बाद जब जम्मू और कश्मीर से 370 हटाया गया तो Leh लद्दाख के लोग जो थे बहुत खुश थे क्योंकि अब उन्हें केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा मिल गया था। अब केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा तो मिल गया, मतलब उनकी 50% मांग जो थी वो पूरी हो चुकी थी।
पूरी हो गई।
बट दूसरी मांग जो चल रही थी सिक्स्थ Sixth Schedule में आ, उनको शामिल करने की, वो अभी भी पूरी नहीं हुई थी। और 2019 के बाद 2021 में भी वहाँ पे बातचीत छिड़ी, लेकिन फिर भी आ, ये मांग उनकी पूरी नहीं हो पाई थी।
और इसी में भाई जब जैसे हमने देखा कि 2019 में एक एक्ट लेके आई यूनियन गवर्नमेंट जो था Jammu and Kashmir reorganisation act 2019, तो उसमें हमने देखा कि दो यूनियन टेरिटरीज तो बन गई, जम्मू एंड कश्मीर बन गई और लद्दाख बन गई, लेकिन लद्दाख का जो इशू था उसमें एक ये भी बात थी कि उनको स्टेट असेंबली नहीं मिली।
जी। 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 जी।
जैसा कि दिल्ली यूटी है पर स्टेट असेंबली है, पौंडीचेरी यूटी है स्टेट असेंबली है, तो कहीं ना कहीं वो एक से जो था वो मिस रह गया।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी। तो उसी के लिए वो लोग डिमांड करते रहे कि हमको एक कॉन्स्टिट्यूएंसी चाहिए जिस पर हम लोग भी अपने लद्दाख के लोगों को चुन सकें और वो लोग उस लद्दाख की देखरेख करें, डेवलपमेंट करें, ना कि दिल्ली से सरकार चलाई जाए, दिल्ली से सारी चीज़ों को रख रखाव किया जाए, जिनको उस एरिया के बारे में उतनी ज़्यादा जानकारी नहीं है जितनी लद्दाख के लोगों को, लद्दाख के से जुड़े हुए नेताओं को वहाँ की।
तभी ये आरोप लगाया जाता है कि इंडस्ट्रियल लॉबी बहुत ज़्यादा उनका जो इफेक्ट होता है वो बड़ा इजी होता है क्योंकि आपके नेता वहाँ के हैं ही नहीं, तो उस बात को समझेंगे ही नहीं, तो कहीं ना कहीं ये आरोप आता है कि उनको मैनेज कर लिया जाता है।
बिल्कुल। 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 तो अब हम थोड़ा सा जानते हैं कि ये जो Sixth Schedule है वो है क्या। तो Sixth Schedule जो है वो संविधान में आर्टिकल 244 के सेकंड सेक्शन और आर्टिकल 275 के फर्स्ट सेक्शन में बताया गया है। इसका नॉर्मल सा मतलब है कि अगर Sixth Schedule होता है तो उस जगह पर एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल क्रिएट की जा सकती है। अब ये जो ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल होती है इसका काम होता है वहाँ की चीज़ों का उस जनजाति का मतलब कि जितनी भी जनजाति होंगी वो अपनी अपनी एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल क्रिएट कर सकती हैं। अब इस एडीसी इसे बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में, तो एडीसी का यही काम है कि वहाँ के जितने भी आ, आ, या तो एनवायरनमेंट हो गया या डेवलपमेंट की चीज़ें हो गई या जनजाति का या ट्राइबल ट्रेडिशंस हो गए, इन सबको सहेज के रखना, इन सब की देखरेख करना और इनसे जुड़े हुए डेवलपमेंटल
ये सारे फैसले लेते हैं वो।
बिल्कुल। तो मतलब कि अगर दिल्ली से सरकार चलाई जाएगी तो उनको नहीं पता होगा कि वहाँ के ट्रेडिशंस क्या हैं, वहाँ पे कौन सा बिल्कुल।
जी, एक धारणा ये है कि आ, समझा जाता है कि वो उतने सेंसिटिव उस जियोग्राफी को, उस ट्रेडिशनल को, कल्चर को शायद ना हो।
जी, तो इसी के लिए जितनी भी ट्राइबल्स होती हैं, जितनी भी जनजातियाँ होती हैं, ट्राइब्स होती हैं, इन सब के लिए एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल क्रिएट की जा सकती है। तो अभी तक जो है वो इसमें क्या होता है, पाँच साल के लिए चुने जाते हैं लोग, पाँच साल के लिए, और तीस सदस्य चुने जाते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन असम जो है, असम इसका एक्सेप्शन है क्योंकि वहाँ पर 40 सीट्स हैं एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में, और ये सारे नॉर्थ ईस्टर्न जितने भी प्लेसेस हैं उनके लिए है।
जैसे मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, असम, तो इन चार स्टेट्स में आपको एडीसीज देखने को मिल जाएंगी।
हाँ। बिल्कुल। अब क्यों चाह रहे हैं ये लोग? वो इसलिए चाह रहे हैं क्योंकि जब लद्दाख में जब लद्दाख और जम्मू कश्मीर सब ऊपर हुआ करते थे एक साथ, तब जम्मू कश्मीर हटा, जम्मू कश्मीर हटा तो लद्दाख जो है Leh और कारगिल दो लोगों में थोड़ा सा डिवाइड होने लगा, क्योंकि कारगिल साइड में मुस्लिम पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा थी और Leh साइड में बुद्धिस्ट पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा थी।
जी। बुद्धिस्ट पॉपुलेशन ज़्यादा।
तो जब तक जम्मू कश्मीर के के साथ था लद्दाख, तब तक ये एलिगेशंस लगते रहते थे कि जो मुस्लिम पीपल हैं उनकी मांगें ज़्यादा सुनी जा रही हैं, उनके लिए ज़्यादा निर्णय लिए जा रहे हैं वगैरह।
सो जैसे भी जितना हमारा ये कश्मीर वैली का, श्रीनगर का जितना भी इलाका है, वहाँ की पॉलिटिक्स भी काफ़ी हैवी रहती थी as compare to Leh and Ladakh.
जी। बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा लद्दाख का जो एरिया है, वहाँ के जो लोग थे उनका ये कह, उस समय ये कहना था कि हमें जे एंड के में भी हमें से करने के लिए एक असेंबली चाहिए ताकि हमारे मुद्दे उठ सकें। लेकिन जब वो नहीं हुआ तो अब लोग सड़कों पे हैं।
हम्म। अब लोग सड़कों पे आए हैं। इससे इसके बाद भी एक चीज़ हुई कि जब तीन सौ सत्तर हटा और जम्मू कश्मीर अलग हुआ, लद्दाख अलग बना, लद्दाख को यूनियन टेरिटरी बना दिया गया, तो अब क्या होने लगा कि लद्दाख को यूनियन टेरिटरी जब से बनाया गया तो कारगिल साइड के जितने लोग हैं वो लोग एलिगेशंस लगाने लगे कि अब हमारी बात नहीं सुनी जाती है, Leh के लोगों की ज़्यादा चलती है।
बिल्कुल।
तो जो वहाँ पर एक नाइनटीन एट्टी नाइन में जब वो प्रोटेस्ट हुआ था और जो वहाँ पे autonomous hill development council create की गई थी, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी क्रिएट की गई थी कि ये जो है लद्दाख को पूरा देखेगी, देखरेख करेगी, तो वो कॉन्स्टिट्यूएंसी के ऊपर सवाल उठने लगे कि अब वो तो है लेकिन जो यूनियन टेरिटरी बनी है, यूनियन टेरिटरी बनने के बाद वो अब एक्शन में नहीं आ पा रही है। तो उसके लिए कारगिल वाले, कारगिल के साइड के लोगों ने अपनी एक अलग काउंसिल बना ली, Leh वालों ने अलग एक काउंसिल बना ली और डिमांड करने लगे कि लद्दाख को जो है एक स्टेटहुड दिया जाए, फुल स्टेटहुड, जिससे कि वो लोग अपनी यहाँ पे और दो कॉन्स्टिट्यूएंसीज क्रिएट की जाए कि दोनों साइड के लोगों को मैनेज किया जा सके।
जितना भी सेक्शन है। जी। ताकि पार्लियामेंट में भी दोनों साइड के रिप्रेजेंटेटिव्स हो जो वहाँ की बातों को सामने रख सके।
बिल्कुल। तो अब कारगिल साइड पे क्या है, कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस है, ये एक इनका ऑटोनोमस अलायंस हो गया है, और Leh साइड पे लद्दाख बुद्धिस्ट अलायंस है। तो ये दोनों लोग आपस में अब एक बहुत बड़े दल बन चुके हैं जो कि लोगों के लिए आवाज़ उठा रहे हैं। तो sonam wangchuk ने जब प्रोटेस्ट शुरू किया और जब उन्होंने कहा कि क्लाइमेट चेंज के लिए, क्लाइमेट के बचाव के लिए मैं ये सब करना चाहता हूँ, 21 दिन के fast पे बैठूंगा, तो पहले तो शुरुआत ऐसे हुई और फिर धीरे धीरे ये कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस और Leh डेमोक्रेटिक अलायंस जो है ये दोनों भी इनको सपोर्ट करने लगे और अब यहाँ वहाँ पर हज़ारों लोगों की भीड़ जमा हो चुकी है जो sonam wangchuk के साथ प्रोटेस्ट में शामिल हो रहे हैं।
जी। जी।
तो ये तो हो गई पूरे के पूरे प्रोटेस्ट की बात। sonam wangchuk ने कहाँ से शुरू किया और क्या था Sixth Schedule और कैसे ये प्रोटेस्ट कब से उन 1949 से शुरू होके आज तक कहाँ पहुँचा। अब आप मुझे ये बताइए कि अगर ये प्रोटेस्ट इतना लंबा खिंच चुका है, 20 दिन हो चुके हैं, हज़ारों लोग सड़कों पर उतर चुके हैं और जो लद्दाख की जो लोकसभा सीट है, लोकसभा, वो सबसे बड़ी सीट मानी जाती है क्योंकि वहाँ पे 3 लाख लोग हैं जो एक सीट पे वोट करते हैं। तो क्या आने वाले चुनावों में इसका कुछ असर देखने को मिलेगा?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि किस मुद्दे पे जो आम पब्लिक है, जनरल पब्लिक है, आप और हम, इस समय हमारा चर्चा का विषय का क्या बना हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
जैसा कि हमने देखा कि लद्दाख के ऊपर या sonam wangchuk के प्रोटेस्ट के ऊपर उतना बड़ा हमें मीडिया कवरेज देखने को एक्चुअली में मिला ही नहीं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो जब उसके ऊपर उतनी रिपोर्टिंग हुई नहीं तो वो नैरेटिव सेट हुआ ही नहीं, तो उसका ऑन ग्राउंड इम्प्लीमेंटेशन तो I think आप और हम अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि कितना फ़र्क आएगा।
बिल्कुल, लेकिन जैसे कि 20 दिन बीत चुके हैं और अब लोग इस पर बात करना शुरू कर चुके हैं। अभी भी इलेक्शन शुरू होने में काफ़ी समय बाकी है, तो क्या इतने दिनों में लोगों की धारणा बदल सकती है?
बिल्कुल।
क्या ये मुद्दा अभी भी लाइमलाइट में आ सकता है या फिर ये मुद्दा दबा रह जाएगा और एक बार फिर से लद्दाख के लोगों की डिमांड जो है वो अधूरी रह जाएगी?
देखिए भाई, आप देखेंगे कि बीजेपी जो इस समय फाइट करती है अपने इलेक्शन, वो मोदी पीएम मोदी की क्रेडिबिलिटी पे करती है।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं वो क्रेडिबिलिटी ऐसा देखा गया है कि कई सारे मुद्दों के ऊपर ओवरकम कर जाती है।
ओके।
हाँ, ये कंसर्न लोगों में रहता है कि ओके ये होना चाहिए था, बट फिर कहीं ना कहीं हम एक नारा सुन ले सुन लेते हैं कि आएगा तो मोदी।
बिल्कुल सही बात है।
तो कितना इफेक्ट ये ट्रांसलेट हो पाएगा, कितना ये मूवमेंट को एक नेशनल मुद्दा बनकर और हम इसका लोकसभा पे इफेक्ट देख पाएंगे, तो मुझे नहीं लगता पर्सनली कि वो बहुत ज़्यादा होगा। हाँ, आ, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है और आप ज़्यादातर वोटर्स इलेक्शन से एक डेढ़ दो महीने पहले उनका डिसाइडेड होता है कि मुझे इस पार्टी को वोट देना है,
बिल्कुल बिल्कुल। तो आप लोगों को क्या लगता है, क्या sonam wangchuk का जो प्रोटेस्ट है वो किस हद तक सही है, किस हद तक गलत है, ये हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। क्या ये जो मुद्दा उन्होंने उठाया है, जो प्रोटेस्ट चल रहा है और जो उनके 21 दिन होने वाले हैं, 21 दिन तक भूखे रहने का जो प्रोटेस्ट उन्होंने शुरू किया है, वो आने वाले लोकसभा चुनावों में कुछ असर डालेगा या नहीं डालेगा, ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर से ज़रूर कमेंट करें।
उनकी Demands कितनी जायज़ हैं
तब तक के लिए जुड़े रहिए DNA के साथ।
DNA के साथ।